Hello friend, welcome to my channel. आज हम वीडियो पर सहजन के पाउडर के फ़ायदों के बारे में बात करते हैं, लेकिन इससे पहले एक बार आपको याद दिला दूँ, अगर आप चैनल पर नए हैं, आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की जानकारी आप तक पहुँच सके। साथ ही पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो आइए हम सहजन पाउडर के मौजूद गुण शरीर की कई बीमारियों से रक्षा करते हैं, इसके बारे में बात करते हैं। सहजन पाउडर का सेवन शरीर की कई बीमारियों और समस्याओं को कम करने का काम करता है। इसकी पत्तियों को सुखाकर तैयार किया जाता है। सहजन की पत्तियों से लेकर इसके फल और तने का भी इस्तेमाल किया जाता है। सहजन पाउडर में carbohydrate, protein, calcium, iron, potassium, vitamin और मैग्नीशियम प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। यह हार्ट, लंग्स और किडनी के लिए सहजन पाउडर का सेवन बहुत ही फ़ायदेमंद माना जाता है और आयुर्वेद में इसे औषधि के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। कई आयुर्वेदिक और अंग्रेजी दवाओं को बनाने में भी सहजन पाउडर का इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही गर्भवती और स्तनपान कराने वाली महिलाओं के लिए भी सहजन का पाउडर बहुत ही फ़ायदेमंद माना जाता है। सहजन को मोरिंगा और ड्रमस्टिक के नाम से भी जाना जाता है। यह सहजन को पोषक तत्वों का पावर हाउस कहा जाता है। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट, प्रोटीन और खनिज शरीर की शरीर को बीमारियों से बचाने और पोषण देने का काम करते हैं। साथ ही न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट के रूप में भी सहजन पाउडर का इस्तेमाल बहुत फ़ायदेमंद होता है। सहजन पाउडर को सहजन की पत्तियों से तैयार किया जाता है। सहजन पत्तियों में iron, calcium, vitamin C, vitamin A, vitamin E, साथ ही विटामिन बी सिक्स समेत और राइबोफ्लेविन की पर्याप्त मात्रा होती है। शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने से लेकर हड्डियों को मजबूत करने में सहजन पाउडर का सेवन बहुत फ़ायदेमंद होता है। सहजन पाउडर डायबिटीज़ के मरीजों के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होता है। सहजन का पाउडर इस्तेमाल करने से शरीर में ब्लड शुगर के स्तर को कंट्रोल करने में फ़ायदा मिलता है। लेकिन डायबिटीज़ के मरीज़ हमेशा डॉक्टर की सलाह लेकर ही सहजन पाउडर का इस्तेमाल करें। डायबिटीज़ के अलावा शरीर में बढ़े बैड कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कंट्रोल करने के लिए भी सहजन का सेवन बहुत फ़ायदेमंद माना जाता है। सहजन शरीर में ब्लड क्लॉटिंग होने से भी रोकता है। दिल की बीमारियों का जोखिम कम करने के लिए सहजन का सेवन बहुत फ़ायदेमंद होता है।
इसके अलावा सहजन पाउडर में मौजूद गुण शरीर को डिटॉक्स करने का काम करते हैं। इसे पानी में मिलाकर पीने से शरीर में मौजूद विषाक्त पदार्थ बाहर निकल जाते हैं। इससे किडनी को भी फ़ायदा मिलता है। किडनी में मौजूद टॉक्सिन्स सहजन पाउडर के इस्तेमाल से आसानी से फ़िल्टर हो जाते हैं। इसके अलावा इसका सेवन शरीर को सर्दी, जुकाम और वायरल इन्फेक्शन जैसी समस्याओं से भी बचाने का काम करता है। अब बात करते हैं कि आप इस सहजन के पाउडर का सेवन कैसे करें। सहजन के पाउडर का सेवन कई तरीके से कर सकते हैं। इसका सेवन पानी के साथ डॉक्टर की सलाह के आधार पर भी किया जा सकता है। चूँकि सहजन की पत्तियों को सुखाकर सहजन का पाउडर बनाया जाता है, इसलिए इसका सेवन पकाकर नहीं किया जाता है। आप सहजन के पाउडर से बनी गोली का सेवन कर सकते हैं। साथ ही सहजन के पाउडर का सेवन संतुलित मात्रा में ही करना चाहिए। इसकी डोज के बारे में आप डॉक्टर या आयुर्वेदाचार्य से भी सलाह ले सकते हैं। मोरिंगा पाउडर का अधिक लाभ उठाने के लिए पाउडर को ऐसे ही सूखा खाएँ या अपने पसंदीदा खाने या ड्रिंक या पानी में उसे मिलाकर उसका सेवन करें। आपको केवल यह ध्यान रखना है कि इसे पकाना नहीं है, क्योंकि इसे पकाने से इसमें मौजूद कई पौष्टिक तत्व या न्यूट्रिएंट्स नष्ट हो जाते हैं। कभी-कभी मोरिंगा पाउडर के सेवन से कुछ साइड इफ़ेक्ट जैसे पेट खराब होना यानी अपच या दस्त लगने जैसी समस्याएँ शामिल होती हैं। अगर बिना डॉक्टर की सलाह के आप इस पाउडर का सेवन करते हैं और आपको इस तरह से कुछ साइड इफ़ेक्ट दिखते हैं और जल्द ही समाप्त नहीं होते हैं, तो आप इसका सेवन बंद करें और डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। साइड इफ़ेक्ट हमेशा निर्देशित खुराक से ज़्यादा लेने से ही होते हैं। मोरिंगा पाउडर को कम मात्रा में सेवन करें। मोरिंगा पाउडर से लाभ प्राप्त करने के लिए एक छोटा चम्मच मोरिंगा पाउडर का सेवन करना पर्याप्त है। पाउडर को निगलने के लिए पानी पिएँ या आप चाहें तो पहले से बनाई गई स्मूदी में मोरिंगा पाउडर डालकर उसे मिला सकते हैं या फिर खाद्य पदार्थों में मोरिंगा या सहजन पाउडर को मिला सकते हैं, लेकिन इसे पकाएँ नहीं।